आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौझूद है आशुतोष सिंग जो एक किसान है और साथ में पत्रकार भी साथ ही मौझूद है अनुपर से हमारे सन्वधाता चेतिन गुप्ता भी आशुतोष जी पहला तो जन्ता आपसे जानना चाहती है बताएं कि क्या है पूरा मामला क्यों बागिन बांथ जो कि करोरों की लावत से बना लगर उससे जन्ता अतरस्त है क्या कारण है इसका जो बान बना हुआ है से जाई होनी की करीप 5-7 ग्राम पंचयतों के गाउं में उन विजानों तक लगातार पहले पानी भी पहुंचता रहा कि विवाग की लापरवाही की वज़े से नहीं कुटी हुई है तीन साल से मरम्मत के नाम से लगाता है उसके रासी का आरन कर रहे है लेकिन जब उससे बनाने की बात की जाती है तो बजट कर नहीं होना बताया जाता है यह कुछ भी नहीं कुछ भी कार दा सिमना है विवाज की भी और राजनितिक लोगों की भी हुससे किसान परसान है उस से लेगे हुए जितनी भी खेति उन पर पानी बर जाता है विवुिदा लिखИत ही। लगातार उनों में आवाजें उठाई, पर देखने और सुनने वाला कोई नहीं तो क्या लगता है, यह जो पलीटा लगाया जा रहा है, इसमें कौन कौन शामिल है, क्यों सब लोग आखे बंद करके पड़े हुई हैं? जब कर मतिएं करने और सुमिल दो के पर आखें लोग को लिगद करके देख लाया然后 को आखें और सुन्यवारी है. यह को आखि लहा भर भी टेमें दोनों भी दोने रखें, जिन बदैवारी सोने लोग सबसा जब कर दोनुल पर लोग सभा हैं, ना रसक है जनुदावारी. तो क्या जो अवाज उठ चार को ले कर जो आवाज उठ रही हैं, जो आप लोग के द्वारा आवाज उठाई जा रही है अब ही तक इस पर ते शासन और प्रिशासन का क्या रवया है? क्या reaction आख रहा है? शासन और प्रिशासन का रवया एभी तर गीरे है, यद जनता परशानी होती, किसान परशानी होता, हमारे एक और मुखमंत्री कहते हैं कि किसान को हम हर तरीचे से ठाए बेदेंगे, दूसर आपके सामने पिक्चर में आप वीडियों पर देख सकती हैं, किसान तरीचे से देहा है, उनके केसों परतानी बारा हुआ है, जहांसे वो अनाज उगाते ते, जिस जूनकी रोजी रोटी का सहारा था, उसको इस फिरीचे हुए बेखे हैं, और यह और कोई नहीं, उस इस राजसिंग चोहन जी के सरकार के नमाएंगे है, उनी के पशासन के लोग है, उनी के राजनेतिक लोग है, यानि कि किसान जो है, एक राजन पा रहा है, तो उसकी इस्थिती उसके धरते जाके दिखिए, उसके नहीं होता कि किसान के साथ है, किसान के साथ है, अरसा नहीं है, किसान मैनत करके हुआता है, फशल हुआता है, लोगों को भी खिलाता है, लोगों को भी खिलाता है, तकि जमीन कुछ दाने देती थी, कु तो क्या लगता है कि किसान के प्लेस क्या है? कहां देखते हो आप किसानों को सरकार की नजरिये से? सरकार के नजरिये से तो सरकार किसानों के बहले में इतना ज़्यादा लगी हुई है कि किसान को अब तक पोखियों में रहने चाहिए. लेकिन दूसरी तरफ वही कि जाना अच छिरतों पर तढ़ा है उसके पास रहने को अच्छी बेश्टों नहीं है उनके छिरतों पर पानी नहीं है पानी के नाम से इस तरीके के मेरे तूटी परी हुई है आना अच की मल्लियों में जाने के रास्ते नहीं है कि साहरा आज इस उतना ही बेहान है जो आज ते चार बाता साहले बेहान है तो आश्यतों शी यह जो परिशानिया को सामना करना पढ़ रहा है इसके लिए आप लोगों ने अभी तक क्या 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 प्रिशासन का क्या अभी तक क्या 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 क्य प्रशासन ने एक रख्की भर कभब में उठाया, जब भी प्रशासन तीस बिपर में बात करने की कोशिच किये, प्रशासन लगातार कहता है, हमारे पास बड़ अपने है, इसके लिए जब राजविटिक लोगों से हमने बात की सिकार्ची तून के तास रखा रखा रखाया दिख्वाते हैं, और इसके लावा कुछ भी नहीं है, यदि यह कुछ दी होता, तो मैं एक साल में बन सकती थी, नहीं एक साल में बन सकती थी, त्यों तीन साल थी तूटी हुए है, तो अशेटोशी आपको क्या लगता है, अभी इसका क्या उपाय होगा, जब पर शासन श कि आंदोला में एक मात रास्ता बचेगा जिस पर जनता जाएगी किसां जाएगे और तब कहीं जाके इनके काम पे जूरेंगे गी और जो मरमत का तीन वर्सों से खपा हुआ है उसके थोड़े से काम किये जाएगे बहुत बहुत शुक्रिया अशुतोषी हम से जोड़ने के लिए पिलहाल इतना ही बने यह तमाम ख़बरों के लिए ग्लोबल हिंजे टीन पर यहां पर क्या समस्या है यह आप हमारे बाइसाइट देख रहे हैं बागिन बांध बना हुआ है यहां से हम लोग सिचाई के साधन नहर निकला हुआ है लेकिन विभाग के तरब से आज तीन साल से कोई मरमत कारण नहोंने कारण हमारे पूरे खेतों में पूरा पानी भरा ह हुआ है जगा जगा से नहर टूटा हुआ को सीपे जाता है सीपे जाने के कारण हम लोग आज तीन साल से एक भी दाना नहीं हुआ पा रहे हैं जो कि हमारा प्रमुक जीवका पार्जन का साधन है पूरे खेतों में पानी भरा हुआ है लब अलब उसमें दल्दल नूमा बन बना हुआ है यहां पर पानी की क्या समस्या है जो बागन बांद बना हुआ है हमारा जो बना हुआ है 미पूर नहर में पूरा पानी यहीं घी रहा है अपने खेटों में जा रहा है जले है रहा है यहाल का रुट के चलते हम ल्हों को भी आफ जा पारहे हैं यहार दीख रहे हैं आप हुआ आपके खेतों में । इसकी मुख्यवजा क्या है है यह पोल टूटने के वजए से है या ये नहर, जो बनी हैं नहर में सीपेज है या और कुछ दूस्रा कारण है क्या कारण है यह नहर की कारण है है सर्क पहले क्या है तिन साल पहले पहले हम लोग इस शीखेत इस बांद से जो है कितने गाउं को सीचने के लिए पानी मिलता था हमारे धन्पूरी पंचाय पूर जाता है और पांच चार-पांच गाउं कितने खेत प्रभावी कितने खिसानों के खेत मदलब यह जो पानी जो सभी के खेतों में भरा हुए कितने खिसान होंगे अइसे जिनके खेत प्रभावी कम से कम नेतर हैं जो नहर की नीके वाले हैं अरोपर वाले तो बहुत हैं यहां पर जिनकी प्राविस्टे पानी से उतना है आपका कहना है कि नहर जो आपके खेतों से गई है वस्टीपेज होने की कारण आपके खेतों में पानी भारा रहता है यह कारण आपके खेतों में पानी बहरा रहता है तिवारी जी यहां पर बांध की बज़े से क्या समस्या आ रही है आप लोग के साथ में? बांध की बज़े से सर पूरे पानी शिपेच होता है उसके बज़े से प्ल्ड़ाती हो पा रहा है और फुल भी चूता है। यहां की कोई ध्यान नहीं दे रहा हैं, हलिकारी लोग और केवल साफ साथाई कचड़ा फर साफ करते हैं उससे बाद कहत्म हा जाता है। हमेशा बार हुमातीस हो पानी चलता रहता है, यहां से चार-फांच गाउन से पानी पूरह जाता है, कहीं नहीं है। विवाग के आलवा अधिकारी इहां कभी नी रखशन के लिए आते हैं आये थे कभी नहीं आए हैं उनके करम-चारी ही केवल करने के पूट गये नहीं पहगे अजर्मी में दिखाई देते हैं बशोग गये लाव के अलव Chief दिकाई रहते हैं पानी हमें साईभि पानी नहीं पहुंटा हुआ है तो क्या पानी उनको मिल पाएगा यहां नहीं मिल पाएगा यहां पानी दूसरे जागा जाते रहता है प्लटूटने की वज़े से उनके खेट वहाँ प्रभाव से उनको क्या प्रभाव पढ़ेगा उनकी खेटी नहीं होगे सरसुन है फेक शेती नहीं कर पा रहा हैfully पूरा पानी भरा हुआ है जहां पानी भरा है वहां थो टुड़वी कडिसन में कि लापरवाही आपको दिख रही है मतलब किसकी लापरवाही का खामी आजा आप लोग किसान भाई लोग हो आप लोग जो उठा रहे हो आप लोगों ने उन से कभी बताया उसके बाद भी कोई ध्यान नहीं देते हैं